हेलो व्यूवर्स आज हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसी सैंडविच जो बच्चों को बहुत पसंद आएगी अगर आप कुछ इस तरह से उन्हें बना कर दोगे तो चलिए लेट्स केट स्टार्टेड एक सैंडविच बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक पैन को गरम कटना है और पैन में बटर को स्प्रेड कर लेना है अब ब्रेट के दो स्लाइसेस मैंने यहां डाल दिये जिनके मिडल पोशिन को मैंने हटा दिया है स्क्वेर शेप में अब हमें इंडिविज्विज्वल स्लाइसेस ओफ डेड में अंडे को डालना है इसमें हम काली मेज स्प्रेंकल करेंगे नमक इसको अच्छे तरह से मिक्स कर लीजे अब इसमें हम डालेंगे चॉप्ट अनियन चॉप्ट टोमेटो चॉप्ट ग्रीन चिली चिली फ्लेक्स अब जब यह सारी चीजों को डाल रहे हों याद रखे कि फ्लेम बिलकुल ही लो हो अब हम दोनों ब्रेड में चीज के स्लाइसेस रखतेंगे मैंने याद फिर से चिली फ्लेक्स प्रिंकल कर दिया है आप चाहे तो यह स्किप भी कर सकते हैं अब ब्रेड के स्लाइसेस को उपर से प्लेस कर दें अब ब्रेड के उपरी पोर्शन पे हमें बटर को स्प्रेड कर लेना है अब धीरे से फ्लिप करके हमें दूसरी पोर्शन को अच्छे से कुप कर लेना है दो तीन मिनट इसे अच्छे तरह से सेक लें और बस यह यम्मी चीज एक सांडविच बिलकुर रेडी है यह बनाने में बहुत ही सिंपल रेसिपी है और खाने में उतनी ही टेस्टी तो फ्रेंज आप भी इसे बनाए और अपने बच्छों और फैमली की साथ एंजॉय करें इस नहीं प्रेंपुर बस्ते बिल्कुर टो आप भी डिल्प्रें और लेड आप प्रेंड जिए बाहिए यह तिल बाहिए